क्या मंजरी और मुस्कान मिलाने वाले है हाथ वेल जिस तरह से अक्षा और अभी मन्नो की शादी में एक के बाद एक नया धमाल होते नजरा रहा है वैसे में तो देख के फैंस यहीं उमीद लगा रहे हैं कि अब इनके शादी में कुछ एक नया ट्विस्ट आने वाला है और मंजरी और मुस्कान एक साथ हाथ मिलाने वाली है तो चलिए जानते हैं आप सभी का मन पसंद सेरियल यह रिष्टा का कहलाता है कि आने वाले ट्रक में क्या कुछ नया ट्विस्ट आने वाला है हाला कि हम सभी ने पिसले एपिसोड में देखा था कि कैसे अक्षरा के घरवाले और अभिमनू के घरवाले सभी लोग बैठते हैं और फिर उन्हें शादी में गिफ्ट देने के बारे में सोचते हैं कोई कहता है कि उन्हें हम home house gift करेंगे तो कोई कहता है कि बाइक gift करेंगे तो केसी का कहना रहता है कि हम उन्हें honeymoon package gift करेंगे वहीं तभी जैसे अक्षा और अभिमनु दोनों आते हैं सभी घरवाले शांत हो जाते हैं और फिर क्या अभीर आखिर कार अक्षा को बता ही देता है कि यहां पे क्या चल रहा है और क्या बाते हो रहे थी वहीं आपने ये भी देखा होगा कि कैसे शादी में सभी लोग dance करने के लिए dance practice कर रहे हैं और फिर सभी अपने अपने step को follow कर रहे हैं लेकिन अक्षा और अभिमनु सही से dance नहीं कर पा रहे हैं तभी dance teacher उन्हें उमका तंज कस्ती है और फिर दोनों का जो dance निकल के बाहर जाता है कि सारे लोग हैरान हो जाते हैं साथ ही dance class भी बेहत impress हो जाती है उनसे लेकिन आने वाले episode में आप सभी को देखने को मिलेगा कि कैसे मंजरी का भाई बार बार आरोही को परिशान करते रहता है और उससे आरोही इसलिए कुछ नहीं बोलते है कि उससे लगता है कि श इस तमाचा लगाते हैं इसके बाद संट अपनी बहन मंजरी को इस बारे में शिकायथ करता है और अपने यह देखना बहात दल्चस्प होगा कि क्या सच में अक्मनझरी और मुस्कान हाथ मिलाने वाली हैं. क्योंकि जैसे कि आप सभी को पता ही है कि मुस्कान इस शादी के पहले ही से खिलाफ खड़ी है. लेकिन अब ये सवाल उड़ता है कि क्या मंजरी भी इस शादी के खिलाफ हो जाएगी और इन दोनों का मिलन होगा और फिर क्या ये दोनों अक्षा और अभिमन्यों की शादी रोक देंगे बेल इस वीडियो पे आप सभी का क्या राया है हमें कमेंट के जरी जरूर बताएं फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे एपनी फेबर सेलर के अपडेट जानने के लिए देखते हैं फिल्मे बेट और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न बुले और अगर आप ये वीडियो फेस्वूप के देख रहे हैं तो वहां भी हमारे चैनल को जरूर फॉलो करें